Hello friends, welcome to my channel. भारतीय संस्कृति में शंख को विशेष स्थान प्राप्त है। शास्त्रों, वेदों और पुराणों में भी शंख का उल्लेख आता है। माना जाता है कि समुद्र मंथन के बाद प्राप्त चौदह रत्नों में से एक रत्न शंख भी था। शंख बजाने से ओम ध्वनि प्रतिध्वनित होती है। पुराणों शास्त्रों में शंख ध्वनि को कल्याणकारी कहा गया है और इसकी ध्वनि सफलता या विजयी होने का मार्ग प्रशस्त करती है। शंख का महत्व धार्मिक दृष्टि से ही नहीं बल्कि वैज्ञानिक रूप से भी है। वैज्ञानिकों का मानना है कि इसके प्रभाव से सूर्य की हानिकारक किरणें बाधक होती हैं। कहा जाता है कि इसकी ध्वनि जहां तक जाती है वहां तक व्यापक बीमारियों के कीटाणु नष्ट हो जाते हैं। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार शंख बजाने से आसुरी शक्तियां घर के भीतर प्रवेश नहीं करती। वैसे शंख समुद्र में पाए जाने वाले एक प्रकार के घोंघे का खोल है जिसे वह अपनी सुरक्षा के लिए बनाता है। शंख बजाना स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत लाभदायक है। इसे बजाने से पूरक, कुंभक और रेचक जैसे प्राणायाम क्रियाएं एक साथ हो जाती हैं। शंख बजाने से आसपास की नकारात्मक ऊर्जा का नाश तथा सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। शंख की ध्वनि जहां तक भी जाती है वहां तक बीमारियों के कीटाणुओं का नाश होता है। फेफड़ों के सभी रोग, दमा, अस्थमा, खांसी, सांस की तकलीफ दूर होती है। दिल से संबंधित रोगों जैसे ब्लड प्रेशर, दिल की धड़कन की असामान्य गति आदि से छुटकारा के लिए शंख बजाने का अभ्यास सरल इलाज है। शंख बजाने से आत्मबल में वृद्धि होती है। यदि आपको थायराइड की समस्या है तो प्रतिदिन सुबह शाम शंख बजाने से इस रोग से छुटकारा पाया जा सकता है। शंख बजाने से बार-बार उठने वाली खांसी, फेफड़ों की सूजन शांत होती है। इसे बजाने से मुख में होने वाले तमाम रोगों का नाश होता है। शंख में प्राकृतिक कैल्शियम, गंधक और फास्फोरस की भरपूर मात्रा होती है। शंख बजाने से चेहरे, श्वसन तंत्र, श्रवण तंत्र तथा फेफड़ों का व्यायाम होता है तथा स्मरण शक्ति बढ़ती है। प्रतिदिन शंख जल पीने से बच्चों का हकलाना और तुतलाना ठीक होता है, क्योंकि शंख जल स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है। हड्डियां दांतों के लिए लाभदायक है। शंख मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, दक्षिणावर्ती, मध्यवर्ती और वामावर्ती। दक्षिणावर्ती दाईं तरफ से खुलता है, मध्यवर्ती बीच से खुलता है और वामावर्ती बाईं ओर से खुलता है। मध्यवर्ती शंख बहुत ही कम मिलते हैं। इसके अलावा भी अनेक प्रकार के शंख पाए जाते हैं, जैसे लक्ष्मी शंख, विष्णु शंख, गरुड़ शंख, मणिपुष्पक शंख, चक्र शंख, सुघोष शंख, शनि राहु केतु शंख आदि।
शंख में पानी रखकर उसे पीने से अनेक रोग मिटते हैं और शंख में यदि गाय का दूध रखकर उसका छिड़काव किया जाए तो सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। इस प्रकार आपने जाना कि शंख हमारे लिए कितना महत्व रखता है। इसका प्रयोग औषधीय गुणों से भरपूर होने के साथ साथ आध्यात्मिक गुणों में भी हमें लाभ पहुंचाता है। धन्यवाद दोस्तों।